हेलो फ्रेंड्स, हम लोग जानेंगे CPR के बारे में। CPR क्या होता है? मरीज़ या घायल व्यक्ति की जान बचाने के लिए CPR एक बहुत ही महत्वपूर्ण तरीका है। CPR यानी कार्डियोपल्मोनरी रिससिटेशन, इसके, इससे cardiacarrest और सांस न ले पाने की जैसी इमरजेंसी जो स्थिति बन जाती है, उससे किसी भी इंसान की जान बचाई जा सकती है। <clears throat> इसलिए कि ये इमरजेंसी सिचुएशन होती है, हमारे आँखों के सामने खुदा न खास्ता हम देखते हैं कि किसी की ये हालत हो जाती है, इसलिए उसको हॉस्पिटल में शिफ्ट करने से पहले हम लोग यानी आम इंसान को भी ये पता होना चाहिए कि CPR देने से पहले आपको इसकी ट्रेनिंग लेना ज़रूरी है। हालांकि CPR सीखने के बाद भी इसके तरीक़ों को याद रख पाना और सही इस्तेमाल करना मुश्किल हो सकता है, इसलिए कोशिश है ये कि किसी की जान बचे। दिल की धड़कन सामान्य होने तक छाती को दबाना पड़ता है इसमें, जिससे शरीर में पहले से मौजूद oxygen वाला खून फिर से संचारित होता रहे। Heartattack यानी cardiacarrest, डूबना, सांस घुटना, करंट लगना, ऐसी बहुत सारी स्थिति में इसकी आवश्यकता हो सकती है। अगर किसी इंसान की सांस या धड़कन रुक गई है तो जल्द से जल्द उसे CPR दें, क्योंकि पर्याप्त oxygen के बिना शरीर की कोशिश बहुत जल्द ख़त्म हो जाती है। दिमाग की कोशिकाएं कुछ ही मिनटों में ख़त्म होने लगती है, जिससे गंभीर नुकसान या मौत ही हो सकती है। पता चला कि अगर अधिक लोगों को यानी मैक्सिमम लोगों को CPR देना आ जाए तो कई जानें बचाई जा सकती हैं, क्योंकि सही समय पर CPR देने से इंसान की बचने की संभावना या चांस डबल हो जाता है। अब CPR कब देना चाहिए, ये खास बात याद रखें। अचानक गिर जाना, व्यक्ति के अचानक गिर जाने पर उसकी सांस और नब्ज़ देखें। बेहोश होना, बेहोश अगर व्यक्ति को होश में लाने की कोशिश करे, अगर वो होश में ना आए तो उसकी सांस और नब्ज़ देखें। सांस की समस्याएं, सांस रुक जाना या अनियमित सांस लेने की स्थिति में CPR देने की आवश्यकता होती है। या नब्ज़ रुक जाना, अगर व्यक्ति की नब्ज़ नहीं मिल रही है तो हो सकता है उसे दिल, उसके दिल ने काम करना बंद कर दिया।
ऐसे व्यक्ति को CPR देने की आवश्यकता हो सकती है। या करंट लगने पर अगर किसी व्यक्ति को करंट लगा हो तो उसे कुछ नहीं, उसको छूना नहीं, उसको टच नहीं करना। लकड़ी की मदद से उसके आसपास के करंट के जो सोर्सेस हैं उसको हटाना और इस बात का ध्यान रखें किसी भी चीज़ में करंट पास ना हो सके। डूबना या ड्रग्स धुएँ के संपर्क में आ जाना, इन स्थिति में व्यक्ति की नब्ज और सांस की जांच कर CPR दे सकते हैं। अब CPR देने से पहले कुछ बातों को हमको याद रखना है कि CPR देने से पहले ये देखना है कि वा, ये जो वातावरण है उसके लिए सुरक्षित है, व्यक्ति होश में है या बेहोश है। अगर व्यक्ति बेहोश है तो उसके कंधे को हिलाकर ऊंची आवाज़ में पूछे कि क्या वो ठीक है, कोशिश करे कि उसको हिलाने की कोशिश करे कि वो है होश में या नहीं है। अगर व्यक्ति जवाब नहीं देता है, वहाँ दो लोग मौजूद हैं, तो एक व्यक्ति को एम्बुलेंस बुलाने के लिए कहें, दूसरे व्यक्ति से डिफाइब्रिलेटर यानी करंट द्वारा दिल की अनियमित धड़कन को सामान्य करने वाला एक इंस्ट्रूमेंट होता है, उपकरण होता है, वो मंगवाना चाहिए। अगर डिफिब्रिलेटर मिल जाता है तो ऊपर यानी कि उसको तो यूज़ करने का तरीका जो डॉक्टर होते हैं वही जानते हैं। आम इंसान CPR कैसे दे सकता है? CPR में जो है व्यक्ति की या इंसान की छाती को दबाना और उसके मुंह से सांस देना शामिल है। बच्चों और बड़ों को CPR देने का तरीका थोड़ा अलग होता है। अब बच्चों में कैसा देंगे CPR? एक साल से लेकर या थोड़ा लड़कपन तक के बच्चों को अगर CPR उसी तरह दिया जाता है जैसे बड़ों को दिया जाता है। हालांकि चार महीने से लेकर एक साल तक के बच्चों को CPR देने का तरीका थोड़ा अलग होता है। ज़्यादातर जो नवजात शिशु होते हैं, न्यूनेटल जो बच्चे होते हैं, उनको cardiacarrest होने का कारण यह होता है या डूबना या दम घुटना। अगर आपको पता है कि बच्चे की सांस की नली में रुकावट के कारण वो सांस नहीं ले पा रहा है तो दम घुटने के लिए किए जाने वाले फर्स्ट एड का उपयोग करना है। अगर आपको नहीं पता है कि बच्चा सांस क्यों नहीं ले रहा है तो उसे CPR दें। शिशु की स्थिति को समझे और उसे छूकर उसकी प्रतिक्रिया देखे, लेकिन बच्चे को तेज़ी से हिलाए नहीं। एक बात याद रखना चाहिए, बच्चों को अगर हम CPR दे रहे हैं, पहले जो कंडीशन मैंने बताया वो चीज़ें समझना चाहिए, सिचुएशन देखना चाहिए, ज़रूरत है तो ही, और अगर देना पड़ रहा है और वक्त ज़रूरत आ गई है तो उसके ज़्यादा तेज़ नहीं हिलाए। अगर बच्चा कोई प्रतिक्रिया या यानी कि रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है तो CPR शुरू करना, बच्चे के पास घुटनों के बल बैठना, और जो छोटा बच्चा उस यानी नवजात शिशु को CPR देने के लिए अपनी दो उंगलियों का इस्तेमाल करना और उसकी छाती को तीस बार दबाना।
अब बड़ों में CPR देने का तरीका थोड़ा सा अलग है। <clears throat> उनको छाती दबाना है कि किसी भी इंसान को एक समतल जगह पर बैठ कर पीठ के बल लिटा देना, जिस व्यक्ति को प्रॉब्लम है उसको, और उसके कंधों के पास घुटनों के बल बैठ जाना, एक हाथ की हथेली को वही उस इंसान की छाती के बीच में रखना, दूसरे हाथ की हथेली को पहले हाथ की हथेली के ऊपर अपनी कोहनी के सीधा रखना और कंधों के व्यक्ति के सीधाई में रखना। अपने ऊपर शरीर के वज़न का इस्तेमाल करते हुए व्यक्ति की छाती कम से कम दो इंच यानी पाँच सेंटीमीटर और ज़्यादा से ज़्यादा ढाई सेंटीमीटर तक दबाना और छोड़ना। एक मिनट में सौ से एक सौ बार ऐसा करना। अगर आपको CPR देना नहीं आता है तो उस इंसान के हिलने डुलने तक या मदद आने तक उसकी छाती दबाते रहें। अगर उस आपको CPR देना आता है और अपने आपने तीस बार व्यक्ति की छाती को दबाया तो उसके ठुड्डी के उठाएँ और जिसके सर पीछे झुकेगा उसकी खास यानी कि जो खा सांस की नली है वो खुल जाएँगी। सांस देना भी एक बहुत बड़ा हेल्प है, यानी कि जो इंसान घायल हो चुका है उसको सांस देने के दो तरीके, एक तो मुंह से मुंह में मुंह से मुंह डालना, यानी अपने मुंह को उस व्यक्ति के मुंह के अंदर डालकर सांस देना, ज़ोर से मुंह से फूकने के जैसा मुंह से नाक में सांस देना। अगर वो इस इंसान का मुंह बुरी तरह घायल है और खुल नहीं सकता तो उसे नाक में सांस दिया जाता है। व्यक्ति के ठुड्डी जो है ऊपर उठाए और मुंह से सांस देने की पहले उसकी नाक बंद करें। पहले एक सेकंड के लिए व्यक्ति को सांस दें और देखें कि उसकी छाती ऊपर उठ रही है। अगर उठ रही है तो दूसरी दें, अगर नहीं उठ रही है तो फिर उसके ठुड्डी को ऊपर उठाना और सांस देना। व्यक्ति को बहुत अधिक या बहुत ज़ोर लगाकर सांस ना देना। इसके अलावा जल्द से जल्द कोशिश ये करें कि हम उसको हॉस्पिटल को शिफ्ट कर दें। हॉस्पिटल के अंदर जहाँ इंटेंसिव केयर होता है, जहाँ पर क्रिटिकल पेशेंट को मैनेज किया जाता है, इसी जगह शिफ्ट कर दें। और कोशिश करें कि ये प्रोसीजर जो अभी मैं आगे वीडियो भी बता रहा हूँ, अपलोड कर रहा हूँ, वो वीडियो को भी देखें गौर से किस तरह से हम प्रेस करें, CPR दें, सांस फूके। इसकी वजह से हम किसी की जान बचा सकते हैं, क्योंकि किसी की जान बचाना बहुत बड़ी नेकी है। तो इसको गौर से देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much.